ऑप्शन trading क्या एक सिंगल लाइन पे किया जा सकता है? तो आंसर है यस। आप में से काफी सारे लोगों को ये लगता है कि ऑप्शन trading करने के लिए आपको बहुत ही कॉम्प्लेक्स सेटअप की जरूरत पड़ेगी, ऑप्शन चेन डेटा देखना पड़ेगा, ग्लोबल मार्केट का न्यूज़ देखना पड़ेगा और तमाम ऐसी चीज़ें जो कि बिल्कुल भी रेलेवेंट नहीं होती है trading को लेकर के, आप उन चीज़ों के चक्कर में फंसे रहते हैं और एक्चुअल में जो चार्ट Analysis है आप वो करते ही नहीं हैं। अगर आप चार्ट Analysis करोगे तो बाकी चीज़ें आपको देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। चाहे मार्केट में कोई भी न्यूज़ चल रही हो उसका इम्पैक्ट आपको चार्ट पे देखने को मिलता है। चार्ट Analysis करो, प्राइस एक्शन आपको पता होना चाहिए और जो इंडिकेटर आप यूज़ कर रहे हैं जिस पे आपकी अच्छी कमांड है उसके बारे में आपको इन डेप्थ नॉलेज होनी चाहिए। सारा इंपैक्ट आपको चार्ट पे नजर आ जाएगा। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि कोई कंपनी है, उसकी इनसाइडर इंफॉर्मेशन की वजह से किसी को पता चल गया कि उस कंपनी में घाटा होने वाला है और जिसकी वजह से उसके स्टॉक्स बेचे जा रहे हैं। तो अगर वो स्टॉक्स बेचे जा रहे हैं तो उसका इंपैक्ट भी आपको चार्ट पे नजर आ जाएगा। आपको एक रेड कैंडल बड़ी सी नजर आएगी और आप अपना पोजीशन जो है according to your risk appetite जो है उसको कट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चार्ट ही नहीं देख रहे हैं, बाकी तमाम चीजें देख रहे हैं, तो न्यूज़ फेक हो सकता है लेकिन चार्ट फेक नहीं हो सकता। इसलिए मैं बार बार अपने स्टूडेंट्स को संडे सेशन के अंदर बोलता हूँ कि आप सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो है आप चार्ट रीडिंग को दीजिए। यहाँ पे अगर आपको प्राइस एक्शन समझ में आने लगा, आपका अपना पर्सनल सेटअप जो जिस भी इंडिकेटर पे बेस्ड है वो आपको समझ में आने लगा, तो प्रॉफिट बड़ी ही आसानी से आप ऑप्शन trading के अंदर निकाल सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, बैंक निफ्टी का पांच मिनट का चार्ट लगा हुआ है यहाँ पे। 5 EMA Strategy लगातार उस पर वीडियोस मैंने बनाया है, तीन सौ से ज़्यादा वीडियोस मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा। क्यों सिर्फ 5 EMA Strategy? क्योंकि ये मेरे लॉजिक से मैच करता है और अगर कोई चीज़ आपके लॉजिक से मैच करता है तो उसको आप फॉलो कर सकते हैं और आपको उस strategy पे ट्रस्ट भी होगा। 5 EMA के अलावा एक और strategy है जिसको मैं as a backup strategy use करता हूं। अगर मुझे 5 EMA पे एंट्री नहीं मिलता है तो मैं सेकेंड एंट्री जो है वो अपने बैकअप strategy के बेस पे लेता हूं। तो फिलहाल जो प्राइमरी है वो 5 EMA है, उसके बेस पे आपको दिखाता हूं कि एंट्री कहां कहां पे मिली थी। यहाँ पे अगर आप देखोगे 5 EMA Strategy basically क्या है, यहाँ पे दो लाइनें मैंने लगाया हुआ है, एक आपका 5 EMA की लाइन है और एक आपका 20 EMA का लाइन है। ठीक है, 20 EMA को अभी आपको ध्यान नहीं देना है, सिर्फ 5 EMA को आप समझो। ये जो ऑरेंज वाली लाइन आपको दिखाई दे रही है ये 5 EMA की लाइन है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कोई भी कैंडल, जो 5 EMA Strategy क्या बोलती है कि कोई भी कैंडल अगर 5 EMA के ऊपर क्लोजिंग दे दे और लो अगर उसका टच नहीं कर रहा है तो ऐसे में आपको क्या करना है, लो ब्रेक होते ही आप एंट्री लेंगे और सेम कैंडल का हाई आपका स्टॉप लॉस होता है। ठीक है, इस हिसाब से देखें तो मार्केट की ओपनिंग इस बड़े वाले कैंडल पे होता है, बेयरिश वाले पे, फिर मार्केट थोड़ा सा साइडवेज जैसा हो जाता है और फाइनली कोई कैंडल हमें शुरू के अगर मैं बात करूं एक घंटे में हमें नहीं मिलता जिसके ऊपर हम एंट्री बना सकें। ये वाली कैंडल सारी क्राइटेरिया को फुलफिल करता है दस पच्चीस वाली, लेकिन ये एक कन्विंसिंग सेटअप नहीं है। जितने भी स्टूडेंट्स हैं संडे सेशन के पिछले वाले सेशन में भी मैंने बताया था कि ये वाला जो एक जो है इस तरह का कैंडल अगर आपका जो है फॉर्म होता है, ठीक है, तो ये आपका एक कन्विंसिंग सेटअप नहीं होता है, खास करके जब अगर वो ट्वेंटी EMA के आसपास में हो। ठीक है, अगर आपको भी डिटेल में समझना है कि कन्विंसिंग सेटअप क्या है और नॉन कन्विंसिंग सेटअप क्या होता है, बारह रूल्स हैं इस चीज को लेकर के जो मैं संडे सेशन के तीन घंटे के उस टाइम फ्रेम में आपको समझाता हूँ। इसके अलावा आप सीखते हैं ट्रेडिंग एज क्या है, प्रोबेबिलिटी क्या है, रिस्क कैसे मैनेज करते हैं, पोजीशन साइजिंग कैसे बनाई जाती है, कहाँ पे एंट्री लेनी है, कौन सी नहीं लेनी है, एवरीथिंग आप समझते हो तीन घंटे के उस लाइव सेशन में। स्ट्रैटेजी तो सिर्फ पाँच मिनट की है और वो तीन घंटे जो हम डेडिकेट करते हैं सिर्फ सात लोगों के साथ में, वो कंप्लीट सेटअप समझाने का प्रॉपर टाइम फ्रेम होता है। तो ये वाली एंट्री आपको अवॉइड करना था जो भी स्टूडेंट्स हैं। मान लेते हैं कि अगर आपने ब्लाइंडली ट्रेड लिया, मतलब बिना किसी कंफर्मेशन के ट्रेड ले रहे हैं, तो ये अगर आपने ले भी लिया तो एक एसएल आपने यहाँ पे दे दिया। सेकेंड एंट्री आपको मिलती है इस जगह पे, ये वाली भी कन्विंसिंग एंट्री नहीं है। और मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे इसके बारे में बताया था कि जिन लोगों को भी यहाँ पे एंट्री लेनी है और जो ले रहे हैं वो सिर्फ स्कैल्पिंग देखें, यहाँ पे वन इस टू टू या वन इस टू थ्री का टारगेट आप एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। ये टेलीग्राम चैनल पे मैंने ये दिया हुआ है, तो जिन लोगों को भी प्रीमियम टेलीग्राम चैनल का पार्ट बनना है, सिर्फ स्टूडेंट्स को मैं बता रहा हूँ, बाकी लोगों को वो टेलीग्राम का एक्सेस नहीं मिलेगा। जितने भी स्टूडेंट्स हैं टेलीग्राम चैनल का पार्ट बनना चाहते हैं तो WhatsApp में मुझे कनेक्ट कर सकते हैं, नंबर आपके स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, आप वहाँ पे कनेक्ट करके उस ग्रुप का पार्ट बन सकते हैं, जहाँ पे मैं इस तरह का कुछ लेवल अगर आपको मुझे अच्छा लगता है तो मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करूंगा। तो ये वाला स्कैल्प के लिए बेटर था, एक कैंडल का स्कैल्प यहाँ पे मिला और अगर आप सिंगल कैंडल भी देखोगे तो 78 पॉइंट्स का है बैंक निफ्टी पे, एक अच्छा खासा पॉइंट। अगर आप पर लॉट के हिसाब से भी देखोगे तो आपको कितना मिलेगा पता है, 39 पॉइंट्स के आसपास, यानी तकरीबन 40 पॉइंट्स के आसपास का प्रीमियम पे। और अगर आप इसको मल्टीप्लाई कर देते हो एक लॉट से तो छह सौ रुपये पर लॉट के आसपास आपको जो है इस कैंडल में मिल जाता, अगर कोई यहाँ पे स्कैल्प करने की कोशिश करता। तो अगर आपने स्कैल्प नहीं किया तो आपका ये वाला भी एसएल जाएगा, क्योंकि इस कैंडल ने आपका एसएल ले लिया है। ठीक है, अब ये सब चीजें पहले से कैसे पता चल जाता है, प्लानिंग कर सकते हैं? आंसर है यस। अगर आप एक ही सिस्टम पे लंबे टाइम तक काम करते हैं, एक डेढ़ साल आपने उस पर टाइम दिया है, या फिर आपने क्विकली कहीं से सीखा है, आपने दस पंद्रह दिन लगा के इस सेटअप को कंप्लीटली सीख लिया है, तो भी आप इस तरह के चीज़ों को पकड़ सकते हैं पहले ही कि कौन सी जगह पे स्कैल्प करना है और कौन सी जगह पे आपको वन इस टू थ्री के टारगेट के लिए वेट करना है। तो ये वाली एंट्री कन्विंसिंग नहीं थी, अवॉइड करना था, चलो आपने एसएल दे दिया। यहाँ पे स्कैल्प करना था, आपने नहीं किया, चलो यहाँ भी आपने एसएल दे दिया। दो एसएल्स आपके अभी तक चले गए हैं। टोटल कितने एसएल्स ले सकते हैं एक दिन में? तो आंसर है थ्री। यहाँ पे ये वाली एंट्री नहीं मानी जाएगी क्योंकि यहाँ पे ये 5 EMA को ऑलमोस्ट टच कर रहा है ये वाला कैंडल, तो इस एंट्री, इस वाले एंट्री को हम अवॉइड ही करेंगे, तो हमारी एंट्री ही नहीं बनती है। थर्ड एंट्री हमें मिलती है इस वाले कैंडल पे, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे चलो एंट्री प्लान करते हैं। ये वाला कैंडल पे आपने एंट्री लिया, कैंडल हाई का स्टॉप लॉस आप नहीं रख सकते क्योंकि स्विंग हाई हमारे नजदीक में है, तो स्विंग हाई हमारा ये वाला कैंडल है, उससे पिछले वाला कैंडल, और अगर हम स्टॉप लॉस देखें तो 75 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस जो है बनता है। अब बात करते हैं वन इस टू थ्री का टारगेट क्या यहाँ पे हमें मिला सर, ये भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे चार्ट को थोड़ा सा हम जूम आउट करके यहाँ पे आप देखोगे तो अगर पूरे स्विंग को हम कैप्चर करते हैं तो वन इस टू थ्री का टारगेट जो है हमें यहाँ पे मिल गया है। 240 पॉइंट का टारगेट अगर ये पूरा स्विंग कोई कैप्चर करता तो वन इस टू थ्री से थोड़ा सा ज्यादा है ये। अब हम प्रीमियम वाले चार्ट पे आके देखते हैं कि क्या एक्चुअल में हमें कितने पॉइंट्स मिले हैं, कहीं स्टॉप लॉस तो नहीं हिट हो गया, क्योंकि यहाँ पे कई सारे कैंडल साइडवेज हैं। तो क्या सर इसमें स्टॉप लॉस तो नहीं हिट हुआ, यही जाके देखते हैं। तो जिस जगह पे हमारी एंट्री बनती है वो एंट्री है सैंतालीस हज़ार एक सौ पचपन। अगर मैं इसमें थोड़ा सा एटीएम स्ट्राइक प्राइस की तरफ चलूँ तो सैंतालीस हज़ार दो सौ का जो है पुट ऑप्शन मेरे लिए एक एटीएम का स्ट्राइक प्राइस होगा। तो साइड में मैंने राइट हैंड साइड पे सैंतालीस हज़ार दो सौ का पुट ऑप्शन मैंने खोला हुआ है और जिस कैंडल के लो ब्रेक होने पे हमारी एंट्री हुई है सेम कैंडल के हाई ब्रेक होने पे हमारे पुट में एंट्री बन जाती है। जिन लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा है कमेंट सेक्शन के अंदर लिख के पूछ सकते हैं। और अगर अभी तक ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिए। इस तरह की फ्री वीडियोस मैं आगे भी आप लोगों के लिए अपलोड करता रहूंगा। और जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं वीडियोज अपलोड करता हूं तो नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। इसके लिए जरूरी है कि चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आपने बेल आइकन को प्रेस किया हो। तो यहाँ पे मैंने एंट्री बना दिया इस कैंडल पे, जिस कैंडल के लो ब्रेक होने पे हमारे यहाँ पे बैंक निफ्टी में एंट्री बनती है स्पॉट के चार्ट पे। तो यहाँ प्रीमियम के चार्ट पे हाई ब्रेक होने पे एंट्री बनेगी क्योंकि पुट उल्टा चलता है। और यहाँ स्टॉप लॉस की बात करें, एटीएम स्ट्राइक प्राइस का डेल्टा वैल्यू होता है पॉइंट फाइव। तो अगर मान लो छिहत्तर पॉइंट का राउंड नंबर में देखें तो छिहत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस हमारा यहाँ पे है। अगर उसका हाफ कर देते हो तो वो निकल के आता है थर्टी एट पॉइंट का स्टॉप लॉस हमारे प्रीमियम के चार्ट पे। तो यहाँ पे देखोगे तो मैं यहाँ थर्टी एट पॉइंट का स्टॉप लॉस जो है फिक्स कर देता हूँ। थोड़ा सा इसको छोटा करना होगा। ये हमारा थर्टी एट पॉइंट का स्टॉप लॉस जो है फिक्स हो गया है, ठीक है। और अगर आप देखोगे तो ये स्टॉप लॉस हमारा हिट नहीं हुआ है। राइट हैंड साइड वाले चार्ट पे देखो थर्टी एट पॉइंट का स्टॉप लॉस था, हिट नहीं हुआ। और जिस स्विंग पे हमारा टारगेट मीट हुआ है स्पॉट के चार्ट पे, वही स्विंग हम प्रीमियम पे पकड़ेंगे पूरा और देखेंगे कि क्या हमें वन इस टू थ्री मिल गया। आंसर है यस, वन इस टू थ्री का टारगेट जो है हमें यहाँ पे मिल गया है। और अगर आप देखोगे तो स्पॉट के चार्ट पे हमें टारगेट कितना है, दो सौ चालीस, मिलना कितना चाहिए था एक सौ चालीस प्रीमियम पे, क्योंकि जितना स्पॉट मूव करेगा उसका आधा हमारा प्रीमियम मूव करेगा। तो दो सौ चालीस का यहाँ दिखा रहा है, प्रीमियम पे मिलना चाहिए एक सौ बीस के आसपास, सॉरी, तो दो सौ चालीस का आधा वन ट्वेंटी, यहाँ पे मिला कितना है आपको वन ट्वेंटी सेवन। तो डीके वगैरह तो आपको मिला ही नहीं। अगर मार्केट क्विकली आपकी डायरेक्शन में चला जाता है इस तरह के बैक टू बैक कैंडल्स बना के, तो आपको जो है डीके का असर आपको देखने को नहीं मिलेगा। काफी सारे लोग टाइम डीके से डरते हैं, तो सही जगह पे अगर आपकी एंट्री बनती है तो टाइम डीके उतना इंपैक्ट आपके प्रीमियम पे नहीं डालेगा, ठीक है। इस तरह की एंट्रीज अगर आपको कैप्चर करनी है और इतने बड़े टारगेट्स के लिए आपको प्ले करना है तो इस सेटअप को कंप्लीटली आपको सीखना जरूरी है, ठीक है। तो जिन लोगों को भी संडे सेशन का पार्ट बनना है, नीचे आपका नंबर फ्लैश हो रहा है, कनेक्ट करके आप संडे सेशन का पार्ट बन सकते हैं, सीख सकते हैं कि कौन सी एंट्री लेनी है और कौन सी एंट्रीज अवॉइड करनी है। एक चीज और आपको बता दूं इंपॉर्टेंट कि अगर आप ब्लाइंडली ट्रेड करते हैं 5 EMA Setup को लेकर के तो इसका विन रेट सिर्फ सत्ताईस परसेंट का है। पिछले कई वीडियोस के अंदर मैंने आपको इसका विन रेट जो है शेयर किया, अगर आप बिना कंफर्मेशन के ट्रेड करते हैं, यानी सौ में से सत्ताईस ट्रेड ही आपके अच्छे जाएंगे, बाकी के तिहत्तर ट्रेड्स जो हैं आपके गलत हो जाएंगे। इसीलिए जरूरी है कि आपको हाई क्वालिटी ट्रेड्स आइडेंटिफाई करना आना चाहिए, नहीं तो जो भी आप कैपिटल लेके आओगे आप ड्रॉडाउन में फंसोगे और वो कैपिटल आपका जीरो हो जाएगा।
ऑप्शन trading पहली बात तो आप इंट्राडे कर रहे हैं, इंट्राडे के अंदर भी आप स्कैल्पिंग को चूज कर रहे हो, स्कैल्पिंग में भी आप ऑप्शन trading कर रहे हैं, इसको और ऑप्शन के अंदर भी आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हैं, तो ये सुपर रिस्की वाला ट्रेड माना जाता है। और ऐसे में अगर आप बिना सीखे ट्रेड करेंगे तो कैपिटल जिस हिसाब से आप दो गुना तीन गुना करने के पर्पस से आप मार्केट में आते हो तो कैपिटल उतनी ही जल्दी आपका वाइप आउट भी अकाउंट से हो जाता है। ठीक है जी, चलिए ये थी एक छोटी सी कोशिश आपको समझाने की कि किसे कैसे आप एक सिंपल strategy के बेस पे प्रॉफिट जो है मार्केट से निकाल सकते हैं। मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep learning new things as always, क्योंकि लर्निंग ही आपको एक अच्छा एंड सक्सेसफुल ट्रेडर बना सकती है। Thank you so much.